Hi everyone, welcome to Testbook super coaching platform. तो कैसे हैं आप सभी एस्पिरेंट? तो बच्चों, अगर आप एमएससी करना चाहते हो IISER से, iiser Pune, iiser bhopal, है ना, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है बच्चों, क्योंकि IISER के जो नोटिफिकेशन है एमएससी करने के लिए, एमएस करने के लिए, वो आउट हो चुके हैं। तो उसकी प्रोसेस क्या है, क्या-क्या चीज़ें उसमें रिक्वायरमेंट है, ये इस सेशन के अंदर हम बात करेंगे। तो मुझे लग रहा है कि मुझे तो आपको एकदम छोटा सा दिख रहा होगा, है ना, मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए। तो पहली बात है कि Indian Institute of Science Education and Research IISER ने एक नोटिफिकेशन आउट किया है, जहां पे एडमिशन नोटिफिकेशन है 2024 की, ठीक है, जिसमें आपको एडमिशन किसके लिए बोल रहा है, एमएससी के लिए, बीएस और MS dual degree, 4 year BS degree programs, है ना। तो 5 years BS plus MS dual degree और 4 इयर्स बीएस डिग्री, इस प्रोग्राम्स के लिए आपको एक नोटिफिकेशन जारी की गई है, ठीक है। तो अब जैसे कि बहुत सारे एस्पिरेंट जो ट्वेल्थ के अंदर है वो IISER से अपनी बीएससी और बीएस करना चाहते हैं और साथ साथ में एमएससी भी करना चाहते हैं। कुछ एस्पिरेंट है जो ओनली, अ, बीएस करना चाहते हैं, बीएससी करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक बहुत अच्छी नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। और अगर आपके पास आईआईटी जाम का स्कोर है तो और अच्छी बात हो जाएगी, यानी साथ साथ में डुअल काम हो जाएगा आपका, ठीक है। तो iiser bhopal है, iiser mohali है, iiser kolkata है, iiser Pune है, है ना, iiser tirupati है, इन सब में ये एडमिशन, अ, नोटिस आपकी निकली है। अगर आपके कोई भाई बंधु जो बारहवीं अभी बस जस्ट बारहवीं के अंदर है या बारहवीं पास आउट हो चुके हैं, तो उनको भी आप ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवा सकते हो बच्चों, ठीक है। तो चलो क्या क्या है इसमें चीजें पूछ लेते हैं, सबसे समझ लेते हैं। तो application are invite from the higher motivated student studying in the science stream for the admission of 5 years B S M S dual degree, यानी बी एस भी है और एम एस भी है, बी एस सी और एम एस सी है, या फिर 4 ईयर बी एस सी डिग्री। अगर कोई ट्वेल्थ एस्पिरेंट है जो IISER से अपनी बीएससी करना चाहता है, बीएस करना चाहता है, एमएससी करना चाहता है, तो उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, उन्होंने कहा है साइंस स्ट्रीम में, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी आईसर्स है, ये सारे आईसर्स का दिखा है आपको, आइस-, iiser bhopal है ना, iiser भुवनेश्वर, कोलकाता, मोहाली, पुणे, तिरुपति, ये सब आपको दी गई है। इनके वेबसाइट से भी आप जाके इस इंफॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिया है W W IISER admission dot in, ठीक है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया, अट्रैक्टिव फीचर्स आपको बताए गए हैं कि अगर आप IISER से बीएस करते हो, एमएस करते हो, तो आपको क्या-क्या अट्रैक्टिव फीचर्स यहाँ पे मिलने वाले हैं। देखिए बच्चों समझ लीजिए, तो 5 years BS plus MS डिग्री प्रोग्राम इन मिलेगा सबसे पहले यहाँ पे, ठीक है। 4 ईयर बीएस प्रोग्राम मिलेगा और बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है। मैं खुद iiser pune में कभी-कभी जाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि इतनी सारी फैसिलिटीज बीएस वालों को और एमएस वालों को प्रोवाइड की जाती है, और वो बीएस से ही रिसर्च में एंटर कर जाते हैं, एमएस से ही रिसर्च के अंदर एंटर कर जाते हैं, एमएससी से ही रिसर्च के अंदर एंटर कर जाते हैं। तो एक अच्छी बात है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको दी गई है, क्लासरूम, लाइब्रेरी, लर्निंग है ना, अकोमेंटेशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी, ये देखो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई है। मैं आपको एक एक करके बता ही रहा हूँ ऐसे भी सारी ना, तो आप ये भी पढ़ सकते हो। और इसका मैं स्क्रीनशॉट अपने टेलीग्राम के ऊपर भी ऐड कर दूंगा जिससे आपको बेनिफिट हो। एप्लीकेशन प्रोसेस कहाँ कब स्टार्ट हो रही है, application are are to be submitted online through this website W W IISER admission dot in, ठीक है। Application must be carefully go through the instruction, यहाँ पे दिया गया है जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए फिलिंग के, वो नॉन रिफंडेबल फीस होंगी, 2000 फीस है उसकी, ठीक है, और 1000 फीस एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। अगर जनरल ओबीसी कैटेगरी में है तो 2000 फीस है, और अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, एससी और एसटी से, तो आपको 1000 फीस है, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, candidate who are pass class twelfth, class twelfth आपका पास होना चाहिए examination in the science stream, ठीक है। 2022 में हो, 23 में हो, 24 में, है ना, 23 में हो, 22 में हो या 24 के अंदर हो, ठीक है, तो उसको मिनिमम 60% लेने होंगे अपने ट्वेल्थ के अंदर। और मुझे लगता है कि बहुत सारे एस्पिरेंट का बारहवीं के अंदर सिक्सटी परसेंट तो होगा, ठीक है। और अगर आप एससी कैटेगरी से हो तो फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन यानी फिफ्टी फाइव परसेंट पे भी आप चल जाओगे वहां पे, ठीक है। सेकंड है बच्चों, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे IISER aptitude test होता है, उनका सेपरेट एक टेस्ट होता है। आप तो 60% तो आपको चाहिए चाहिए, और आपका IISER aptitude test भी आपको देना पड़ेगा जो 2024 में अभी होगा आपका, ठीक है। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे तो ये आपको इसको क्वालिफाइड करना पड़ेगा, और इसके क्वालिफाइड के बेस पर ही आपको IISER के अंदर आपको बीएस और एमएस के अंदर एडमिशन मिलने वाला है, ठीक है। चलिए, एप्लीकेशन पोर्टल ओपन कब होगा? 1 अप्रैल से ओपन हो चुका है, ठीक है, आज की 3 आ चुकी है, ठीक है, तो आप जरूर जाके देखिए। लास्ट डेट कब है? मई 13 को लास्ट है, मई 13 से पहले आप फिल कर सकते हो, ठीक है। IISER aptitude test आपका कब होने का? जून 19 के, जून 9 का आपका होने वाला है 2024 के अंदर, 9 जून को आपका होगा, ठीक है। तो ये जब आप भर दोगे तो नाइन, 9 जून को आप एग्जाम दोगे। तो जो भी आपके भाई बिंदु है भाई, जो अब मुझे पता है कि यहाँ पे अपनी मैक्सिमम ऑडियंस आपकी C S I R NET I I T JAM की है, बट आपके भाई तो है, आपके भाई को आप जल्दी अच्छा, अच्छी सलाह देना चाहोगे, है ना, और उसको अच्छा मोटिवेट करना चाहोगे, उसके साथ खड़े रहना चाहोगे, तो अभी से आप उसको तैयार करो। अगर कोई 12वीं में है तो अभी से IISER भेजने के लिए आपको क्या ये IISER aptitude test देना है, फिर CSIR NET की जरूरत नहीं पड़ेगी, <laughs> आई टी जाम की जरूरत नहीं पड़ेगी। IISER aptitude test देकर वो आप बीएससी भी कर सकता है, वहाँ पे एमएससी भी कर सकता है, ठीक है। तो ये, आ, ये डेट्स को इंपॉर्टेंट डेट्स है बच्चों, इसको नोट कर लीजिए, ठीक है।
All inquiries must be address यहाँ पे दिया गया जॉइंट एडमिशन कम्युनिटी 2024 ईमेल कर सकते हो, यहाँ पे ईमेल एड्रेस भी दिया गया है, वेबसाइट्स भी आपको दी गई W W IISER admission dot in, ठीक है। और जो भी फ़ोन नंबर भी आपको दिया गया है, बट फ़ोन आपको दो से पाँच के बीच में, टू पी एम से फाइव पी एम के बीच में करना है, मंडे टू फ्राइडे। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इसको स्कैन करके भी आप वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशंस है। अगर आपका कोई भाई बिंदु है जो बी एस और एम एस करना चाहते हैं या ओनली बी एस करना चाहते हैं साइंस स्ट्रीम के अंदर, IISER से iiser Pune, iiser Bhubaneswar, iiser Bhopal, Kolkata, Mohali, तो आप उनको इन्फॉर्म कर सकते हो बच्चों और उनको राइट पाथ पे ला सकते हो, ठीक है। तो जाइएगा ज़रूर, और इसका मैं स्क्रीनशॉट अपने टेलीग्राम के ऊपर डाल दूंगा, ठीक है। अब जो एस्पिरेंट जैसे मान के चलो जो csir net के प्रिपरेशन करना चाहते हो, बूस्टर कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। क्विक रिवीजन है, क्रैश कोर्स है, जहाँ पे ये सारी चीज़ें मिल रही है। कोड डाल देना nadeem, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके कोर्स के अंदर, ठीक है। स्कॉलरशिप टेस्ट भी होने वाला है आपका, जो होने वाला है थर्टीन अप्रैल को, ठीक है। थर्टीन अप्रैल को एट ए एम से ट्वेल्व पी एम, यानी तीन घंटे चार घंटे जो है इसके बीच में आप ये टेस्ट दे सकते हो, जिससे आपको ninety percent up to ninety percent तक की स्कॉलरशिप मिलने वाली है csir net के कोर्सेज के ऊपर, ठीक है। इस टेलीग्राम के ऊपर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट, तो आप वहां से ज्वाइन कर लेना, वहां से डाउनलोड कर लेना और आ, अपने दोस्त को ज़रूर बताना, अपने भाई बंधु जो भी आपके रिश्तेदारी में है उनको ज़रूर बताइए, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट इससे हमें ही नहीं पता था, जब हमें हमारे भाइयों को करवाना था तो हमें नहीं पता था, है ना, बट आज आपको पता चल रहा है। अगर आपके आसपास में, आपके मोहल्ले में कोई एक्चुअल में रिसर्च में एंटर करना चाहता है और अभी से उसको आ, अच्छी फैसिलिटीज़ चाहिए, तो वो IISER के अंदर एंटर कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़, हॉस्टल फैसिलिटीज़ है, है ना, बहुत अच्छी अच्छी फैसिलिटीज़ वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आप सभी एस्पिरेंट के लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आप ज़रूर अपने दोस्तों तक ज़रूर इन्फॉर्म करें, अपने जूनियर तक, ठीक है। जो भी बी एस एम एस करना चाहता है उनको ज़रूर आप ज़रूर इन्फॉर्म करें, ठीक है। अगर आपका एम एस सी हो चुका है तो आप तो नहीं कर पाओगे, पर आपके छोटे भाई है, ठीक है, आपके रिश्तेदार है, उनको ज़रूर इन्फॉर्म करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए सेशन हेल्पफुल रहा होगा। Bye bye, take care, have a nice day.